हेलो स्टूडेंट, ये जो वीडियो होने वाली है ये class 10th वालों के लिए है और इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं uttarakhandboard 2024 का जो आपका science का पेपर होने वाला है, उसके लिए हम सारे के सारे important questions लेकर के आए हैं जो आपके इस साल 2024 में आ सकते हैं, ठीक है, जिनके पूरे पूरे चांसेस हैं इस साल आने के। हम वो सारे के सारे क्वेश्चन लेकर के आए हैं इस वीडियो में और जो ये सारे क्वेश्चन होंगे मैं आपको उसी क्रम में बताऊंगा जिस क्रम में हमारा पेपर आता है, ठीक है। अगर आपको क्रम पता है तो ठीक है, वरना पहले मैं आपको क्रम भी दिखा देता हूँ किस क्रम में हमारा पेपर आता है, कौन से क्वेश्चन कितने मार्क्स के हैं, उसी हिसाब से आपके सामने क्वेश्चन आते रहेंगे, ठीक है। तो जो आपका science का पेपर होता है बोर्ड में, तो उसमें क्या है, उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं उनका जो क्रम होता है वो पांच प्रकार के आते हैं। पहला जो होता है हमारा बहुविकल्पीय क्वेश्चन होते हैं, वो हमारे क्वेश्चन नंबर एक में ही आते हैं और उसके क्या है आठ खंड होते हैं और ये, और ये आठ नंबर के आते हैं। दूसरा, दूसरे में हमारे होते हैं निश्चित उत्तरीय क्वेश्चन, ये हमारे दो से लेकर नौ तक होते हैं, एक नंबर वाले होते हैं और ये भी आठ आते हैं और आठ नंबर के होते हैं। तीसरा, तीसरे में आते हैं हमारे अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ये हमारे दस से लेकर पंद्रह तक होते हैं, ये हमारे दो दो नंबर के होते हैं। तो इसमें प्रश्नों की संख्या हमारी छः होती है और यह हो गए हमारे बारह नंबर के। ऐसी इसमें चौथा है लघु उत्तरीय, पांचवा है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, ठीक है। यहाँ पर नंबर भी दे रखे हैं कि कहाँ से कहाँ तक आते हैं और कितने मार्क्स के आते हैं। मैंने आपको जो आपका uttarakhandboard 2024 का science का samplepaper था के सोल्यूशन पर जो मैंने वीडियो अपलोड करी थी उसमें भी मैं क्रम बता चुका था, या आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो मैंने इसके जो samplepaper पर वीडियो अपलोड करी थी मैंने उसमें भी बताया था, ठीक है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो उन दोनों वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख लेना। ये जो सारे हमारे important questions हैं ये दो वीडियो में डिवाइड होने वाले हैं, एक बनेगा इसका पार्ट वन और ये दूसरा आएगा इसका पार्ट टू। पार्ट वन में खाली हमारे क्या होंगे, बहुविकल्पीय क्वेश्चन होंगे, और जो इसका पार्ट टू होगा उसमें निश्चित, अति लघु, लघु, दीर्घ, ठीक है, बाकी चारों पॉइंटों में जो दे रखे हैं वो होंगे। इसका सेकंड पार्ट तभी बन पाएगा अगर जो इसका पहला पार्ट बन रहा है इस टाइम, अगर इस वीडियो पर अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिलेगा और अगर आपको important questions चाहिए होंगे, ठीक है, मतलब वही है कि अगर मुझे इस वीडियो पर आपका अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिलेगा कि आप कि आपको important questions चाहिए, ठीक है, तभी मैं इसका सेकंड पार्ट बनाऊंगा, ठीक है। इसलिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।
जिससे कि आपको नेक्स्ट पार्ट में दो नंबर वाले भी, तीन नंबर वाले भी और चार नंबर वाले भी सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास हों, ठीक है? क्योंकि आपके पेपर आ चुके हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। अब हम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसका पार्ट वन स्टार्ट करते हैं और आप इस वीडियो में आराम से जो आपके बहुविकल्पीय क्वेश्चन है आप वो देखते रहना, ठीक है? मैं वहाँ पर समझाता भी रहूँगा और आपको इस वीडियो से सबसे ज़्यादा फ़ायदा यह है कि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ उसके आंसर भी मिल जाएंगे, ठीक है? तो आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी कि आपको खाली क्वेश्चन मिल रहे हैं, आंसर आपको ढूंढने पड़ेंगे, आपको क्वेश्चन भी मिल रहे हैं और उसके आंसर भी मिल रहे हैं, ठीक है? तो आप इस वीडियो को पूरा देखना है, स्किप बिल्कुल मत करना। तो देखते हैं फिर हम क्वेश्चंस को। तो ये रहे आपके सामने जो आपके uttarakhand Board Science के 2024 के पेपर में, ठीक है, जो आपके बहुविकल्पीय क्वेश्चन आते हैं वो इन्हीं में से आएंगे, ठीक है। पूरे पूरे चांसेस हैं कि जो आपके आठ क्वेश्चन बहुविकल्पीय वाले आने वाले हैं या जो आपके एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, दो से लेकर पाँच तक, तो वो इसी में से आने वाले हैं, ठीक है। वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि इसी में से वो क्वेश्चन क्यों आने वाले हैं, ठीक है। वो आप खुद भी देख लेना, क्योंकि हर बार रिपीटेड क्वेश्चन ही होते हैं, कोई नए क्वेश्चन नहीं होते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और इसी तरीके के और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर वीडियो देखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है, मैं जब भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या क्लास टेंथ से रिलेटेड किसी भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सोल्यूशन के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, ठीक है, क्योंकि आपके पेपर आ ही चुके हैं बस, ठीक है। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी आपके पेपर के लिए कुछ ही दिन उसमें बचेंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे बहुविकल्पीय क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, वो मैं भी आपको दिखाता भी रहूँगा। अमोनियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक नाम बताइए, ठीक है। इन बहुविकल्पीय क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन के साथ में उसका आंसर भी मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना। मैं खाली आपको क्वेश्चन बताऊंगा कि इस साल आने के इसके कितने चांसेस हैं। जैसे ये क्वेश्चन आप देखेंगे 2020 में आया हुआ था, तो इस साल ये आ सकता है, ठीक है। मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन इस साल आ सकता है, तो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, ठीक है। और इसका आंसर भी यहाँ पर दे रखा है कि एन एच फोर ओ एच, ठीक है। और इसमें जो क्वेश्चन क्रमांक डले हुए हैं, ठीक है, आप उस पर ध्यान ना दें, खाली आप क्वेश्चन पर ध्यान दें। वो वो ज़्यादातर जो क्वेश्चन क्रमांक है वो गलत डले हुए हैं, आप खाली क्वेश्चन पर ध्यान दें, ठीक है। आप देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन, इसमें दे रखा है ब्रंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र लिखिए। अब ये क्वेश्चन दो साल आया हुआ है, ठीक है, 2015 में भी और 2022 में भी, ठीक है। तो 2024 में इस क्वेश्चन के आने के 200 परसेंट चांसेस हैं, ठीक है, कि ये क्वेश्चन 2024 में आ सकता है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो यहाँ पर सारे क्वेश्चन हैं उनके चांसेस पूरे हैं कि वो एग्जाम में तो आपका साइंस का बोर्ड का पेपर होने वाला है अभी 2024 में, उसमें ये आ सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं और आगे। इस वीडियो में सारे आपको टॉप इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुविकल्पीय क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ठीक है, आपको दिख भी रहा होगा। अब ऐसे इसका अगला क्वेश्चन है कि अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। ठीक है, तो ये भी 2019 में भी आया हुआ है और 20 में भी आया हुआ है, तो इस साल भी कहने की कोई बात ही नहीं है, इस साल भी इसके पूरे चांसेस हैं। ठीक है, और आंसर सबके आपको मिल जाएंगे। अगर बाई चांस किसी क्वेश्चन का आंसर आपको ना मिले इसमें लिखा हुआ, तो आप, आप उस क्वेश्चन को कमेंट कर देना कि सर इसका आंसर नहीं है, तो मैं उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। छठा क्वेश्चन ये मुझे लग रहा है आ सकता है कि चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र लिखिए, और ये 2017 में आ चुका है, तो मुझे लग रहा है कि ये आ सकता है। ठीक है, रिपीट हो सकता है ये क्वेश्चन उस चैप्टर से। आगे देखते हैं हम, इस क्वेश्चन में दे रखा है किसी विलयन की हाइड्रोजन आयन सांद्रता मापने हेतु प्रयुक्त स्केल को कहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन दे रखे हैं, आंसर भी यहाँ लिखा है और 2017 में आया हुआ है, तो रिपीट होने के इसके भी चांसेस हैं। तो वो क्या होता है, हमारा पीएच स्केल होता है, जिससे क्या है हम हाइड्रोजन की सांद्रता को मापते हैं। ठीक है, तो एक वैसे ही देखते हैं अगला क्वेश्चन कि कोई विलयन लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है तो इसका पीएच मान बताने की वो कितना होगा, और ये क्वेश्चन 2017 में भी आया हुआ है, 2022 में भी आया हुआ है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के भी इस साल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ठीक है, तो उसका पीएच मान कितना होगा, 10 होगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पर सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाए। और अगर आपने जो आपका samplepaper आया था uttarakhand बोर्ड वालों का 2024 का, science के पेपर का और मैथ के पेपर का, अगर आपने नहीं देखा है तो इनके सोल्यूशन के ऊपर मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और अगर किसी और पेपर का भी सोल्यूशन चाहिए हो तो आप कमेंट कर देना, मैं उस पर जल्द से जल्द वीडियो लेकर के आ जाऊँगा। अब देखते हैं आगे के क्वेश्चन। इसमें दे रखा है निम्नलिखित में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड है। ठीक है, तो उभयधर्मी ऑक्साइड के हमें नाम बताने हैं। ये क्वेश्चन 2016 में भी आया हुआ है, 23 में भी आया हुआ है और ये 24 में दोबारा रिपीट हो सकता है। ठीक है, बहुत से बच्चे ये सोचकर जाएंगे कि 2023 में जो है वो रिपीट नहीं होगा। ठीक है, तो ये हो सकता है रिपीट। हमें इसमें उभयधर्मी ऑक्साइड बताना है, तो वो हमारा क्या होता है, A L two O three. ठीक है, अगला क्वेश्चन, वह प्रक्रिया जिसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ जाती है कहा जाता है। ठीक है, तो वो कौन सी अभिक्रिया होगी, 2016 में क्वेश्चन ये आ चुका है, तो उसे क्या बोलते हैं, संक्षारण। ठीक है, अब हमें अगला क्वेश्चन दे रखा है, एथेनॉल का रासायनिक सूत्र है। हमें इन चारों ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें से हमें रासायनिक सूत्र बताना है। यहाँ पर मैंने आंसर बी बता रखे हैं क्या होंगे, और ये क्वेश्चन हमारा 2019 में आया हुआ है और इस साल भी इसके आने के चांसेस हैं। ठीक है, तो एथेनॉल का हमारा फॉर्मूला होता है C two H five O H. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। अगले क्वेश्चन में दे रखा है कि वायुमंडल के उच्च स्तर पर परावैगनी विकिरण के प्रभाव से ऑक्सीजन अणुओं के साथ क्या बनाती है। ठीक है, तो हमें ये बताना है, हमें इसमें भी ऑप्शन दे रखे हैं और ये क्वेश्चन हमारा 2017 में आ चुका है। ठीक है, और आंसर भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ओजोन। अब इसका अगला क्वेश्चन इसमें हमें दे रखा है एसिटिक अम्ल का रासायनिक सूत्र बताइए कि एसिटिक अम्ल का रासायनिक सूत्र हमारा होता क्या है। हमें चारों ऑप्शन दे रखे हैं तो हमारा होगा थर्ड वाला C H three C double O H, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी 2017 में आया हुआ है और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुविकल्पीय में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप ये सारे क्वेश्चन जरूर तैयार करके जाएं, इन सभी क्वेश्चन के एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। आप देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में दे रखा है कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है, ठीक है। जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ का नाम बताना है, तो वो क्या होगा हमारा ब्रंजक चूर्ण, ठीक है। और ये क्वेश्चन 2020 में आया हुआ है, 2024 में 100% आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस वीडियो में आपके बहुविकल्पीय क्वेश्चन है जो कि एक नंबर वाले हैं, और जो इसकी नेक्स्ट वीडियो है उसमें आपको अति लघु क्वेश्चन, लघु क्वेश्चन, दीर्घ क्वेश्चन सारे के सारे उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो वही वीडियो आपकी जल्दी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन, डायाफ्राम मनुष्य में किस तंत्र से संबंधित भाग है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, वो क्या है, श्वसन से संबंधित भाग है, और 2015 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, लसिका मनुष्य के किस तंत्र से संबंधित भाग है, ठीक है। तो इसका नाम बताना है, तो वो हमारा कौन सा है, परिवहन से संबंधित है, और 2016 में ये भी आ चुका है। अब देखते हैं आगे, और कोई नए क्वेश्चन नहीं आते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में आए हुए होंगे, ठीक है, ज़्यादातर वही आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह क्या कहलाते हैं, ठीक है। तो वो आपको पता हो क्या होता है, दृष्टि पटल पर, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका 2016 में आ चुका है पहले ही। क्वेश्चन अगले क्वेश्चन में दे रखा है कि पादप में जाइलम उत्तरदायी है, ठीक है। जो आपके जाइलम और फ्लोएम वाले हैं दोनों important है, तो आप इसके दोनों के दोनों क्वेश्चन पढ़ के जाएं। यहाँ पर एक क्वेश्चन आया हुआ है कि पादप में जाइलम का क्या कार्य है, तो उसका कार्य है जल का वहन करना, ठीक है। और ये 2017 में आ चुका है आपका। आगे देखते हैं अब। अगला दे रखा है कि मानव शरीर में पित्त का भंडारण कहाँ होता है, तो वो होता है पित्ताशय में, ठीक है। इजी क्वेश्चन है और 2017 में रिपीटेड हो चुका है। आप ये सारे के सारे क्वेश्चन तैयार करके जाना। आपके जो एक नंबर वाले में आठ खंड आते हैं, आठ नंबर के, तो आपके आठ नंबर कहीं नहीं गए, ठीक है। इसी में से आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो इसमें दे रखा है कि मानव शरीर में वृषक किससे संबंधित है, तो वो हमारा किससे संबंधित है, उत्सर्जन से, ठीक है। इन सब के आप डायग्राम भी तैयार करके जाएं। जब आपने बायो के लॉन्ग क्वेश्चन पढ़े होंगे तो उसमें डायग्राम आए होंगे, तो उसमें भी आपने ये पढ़ रखे होंगे। अगला देखते हैं हमने, और ये क्वेश्चन 2022 में आ चुका है, ठीक है। आप इस क्वेश्चन की तैयारी जरूर करके जाएं और इसका आंसर भी आपके सामने दे रखा है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी हमारा 2018 में आ चुका है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सारे के सारे important क्वेश्चन ही मिलने वाले हैं, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं मिलेगा कि जो important ना हो और जो क्वेश्चन ना आने वाला हो, ठीक है। सारे important क्वेश्चन है और ये सारे के सारे आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है 2019 में आया हुआ है, ठीक है। और सभी क्वेश्चन के आपको वहाँ पर आंसर जरूर मिल जाएंगे। अगर बाई चांस किसी का आंसर ना मिले तो आप कमेंट कर देना वो क्वेश्चन, मैं उसका आंसर वहाँ बता दूंगा आपको, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखें, है वही वाला पादप हार्मोन्स वाला, ठीक है। ऊपर देखेंगे तो जंतु हार्मोन्स पूछा है, नीचे देखेंगे तो पादप हार्मोन्स पूछा है। जंतु हार्मोन्स वाला 2019 में आया हुआ है और ये क्वेश्चन 2018 में भी आया हुआ है, 2023 में भी आया हुआ है। तो ये जो आपके पास जंतु हार्मोन्स वाला है, इसके चांसेस हैं पूरे के पूरे कि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब अगला देखते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। ये 2022 में पूछा जा चुका है, 2024 में इसके आने के भी चांसेस हैं। इसका, इसका आंसर वैसे भी आपको पता होगा कि थ्री इंटू टेन टू की पावर एट मीटर प्रति सेकंड होती है हमारी प्रकाश की चाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन 2020 में आ चुका है, ठीक है। और ये हमारा उत्तल लेंस और अवतल लेंस वाला हमारा चैप्टर है, उसमें से ये क्वेश्चन पूछा गया है और इसका आंसर भी आपके सामने है। ऐसे इसका अगला क्वेश्चन है कि एक उत्तल लेंस की हमें क्षमता दे रखी है दो डायोप्टर, तो इसकी हमें फोकस दूरी बतानी है। 2015 में पूछा गया है। क्षमता और दूरी में अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर देंगे। इसका आंसर आपके सामने है 50 सेंटीमीटर, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखते हैं अब। ये दोनों सेम क्वेश्चन है, दोनों में उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस है, लेकिन क्या है एक दूसरे के उल्टे हैं। हमसे इस क्वेश्चन में क्षमता दे रखी थी, हमसे पूछी थी फोकस दूरी। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या है, फोकस दूरी दे रखी है 50 सेंटीमीटर और हमसे क्षमता पूछी है कि उत्तल लेंस की क्षमता हमारी कितनी होगी। ये क्वेश्चन हमारा 2015 में आ चुका है और ये क्वेश्चन हमारा 17 में भी आ चुका है, 18 में भी आ चुका है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन ही आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। घुमाकर पूछेगा वो क्वेश्चन, होगा सेम ही, घुमाकर पूछेगा, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना ही, क्वेश्चन क्या दे रखा है, उसमें ऑप्शन क्या दे रखे हैं। क्वेश्चन आसान ही होगा, ऐसा कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं देंगे वहाँ पर, ठीक है। बस वहाँ पर घुमाकर दे रखा होगा। यहाँ पर भी दोनों क्वेश्चन यहाँ पर सेम है, बस क्या है उलझाने के लिए आपको घुमाकर क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। पहले वाले क्वेश्चन का क्या है, बस ये उल्टा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इस बात को जरूर ध्यान रखें। अब देखते हैं आगे। अब ये क्वेश्चन हमारा दो, 2023 में आ चुका है। अब बहुत से बच्चे क्या करते हैं, जो पिछले साल क्वेश्चन आया हुआ होता है उसे छोड़ करके चले जाते हैं कि ये तो इस साल आया है, अब इस साल नहीं आएगा। तो आप ऐसी गलती ना करें, इस क्वेश्चन को भी जरूर तैयार कर जाएँ, क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि 17 में भी आया था, 18 में भी आया था। अब ऐसे ही ये क्वेश्चन 24 में भी आ सकता है। अब इसका अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा ये देखो कितना important क्वेश्चन है, 16 में भी आया है, 19 में भी आया है और 23 में भी आया है, ठीक है। तो 24 में भी इसके आने के पूरे पूरे चांसेस हैं।
ठीक है, अब देखते हैं इसका अगला। अगले क्वेश्चन आपके सामने दोनों क्वेश्चन है 2019 में आया हुआ है 2017 में आया हुआ है, ठीक है। दोनों Important क्वेश्चन है, आप इन्हें भी तैयार करके जरूर जाएं और इनके आंसर आपको मिल जाएंगे। ये क्वेश्चन दे रखा है और इसके आ और बा पार्ट करके दे रखे हैं, दोनों के हमें आंसर बताने हैं। आप देख लो 15 में भी आए हुए हैं और 16 में भी आए हुए हैं, ठीक है, दो साल लगातार। 24 में भी आ सकते हैं आप, ये जो प्रतीक है इन्हें ध्यान रखे जाना और आंसर आपके सामने ही है। अगला क्वेश्चन मैं आंसर बता के इसलिए नहीं समझा रहा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, मैंने आंसर इसलिए पहले से ही वहाँ पर नोट कर दिए हैं कि इसका ये आंसर है, ठीक है। ये दे रखे हैं आपके सामने दोनों क्वेश्चन। ये क्वेश्चन देखो कितना Important क्वेश्चन है, 18 में भी आया हुआ है, 22 में भी आया हुआ है और 23 में भी आया हुआ है, और ऐसा ही क्वेश्चन अभी ऊपर जस्ट गया है, ठीक है, है और ये Important क्वेश्चन है, 3 साल आ चुका है और इस साल भी ये आ सकता है, ठीक है। 22 वाले जो स्टूडेंट होंगे वो नहीं देख करके गए होंगे, लेकिन ये 23 में भी आ गया, और जो 23 वाले हैं वो फिर ये सोचेंगे कि नहीं आएगा, लेकिन ये क्वेश्चन आएगा 2024 में भी, ठीक है। तो आप ज़रूर तैयार करके जाएं। और ये क्वेश्चन 2020 में आया हुआ है, 24 में दोबारा पलटेगा, ठीक है। 100% क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं इनके। आगे देखते हैं हम, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी वीडियो बना रहा हूँ जिससे आपके पास सारे के सारे क्वेश्चन जा सकें, ठीक है। जब तक ये वीडियो अपलोड होगी पे, पेपर आपके सामने ही होंगे, कुछ ही दिन बचे होंगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। अगला क्वेश्चन है 2017 में आ चुका है और इसके बाद वाला जो क्वेश्चन है 2016 में वो भी रिपीट हो चुका है, ठीक है। जितने भी मेरे पास Important क्वेश्चन थे बहुविकल्पीय वाले और जो इस साल आ सकते हैं वो मैंने आपको सारे के सारे बता दिए हैं। आप ये तो ज़रूर तैयार करके जाएं, इसके अलावा जो आपके पास क्वेश्चन हो बुक में वो भी आप ज़रूर देख के जाएं, ठीक है। मैंने खाली Important बता दिए हैं कि ये आ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन सेम ही होंगे, बस वहाँ पर क्या होगा थोड़ा आपको उलझाने के लिए अलग नाम से हो सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन सेम ही होंगे, आप पहले उसको ध्यान से पढ़ना है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार क्वेश्चन देखा कि नहीं आ रहा, उसे एक बार ध्यान से देखना क्वेश्चन को, उसमें क्या क्या दे रखे हैं, क्या हमसे पूछा है, ठीक है, उस हिसाब से जो हमें ऑप्शन दे रखे होंगे उस हिसाब से आंसर लिखना। और ये हमारी जो बहुविकल्पीय क्वेश्चंस आते हैं उस पर थी वीडियो, और जो इसकी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि उसमें सारे के सारे अति लघु, लघु, दीर्घ वाले उसमें आपको सारे के सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जिससे ये Important बहुविकल्पीय क्वेश्चन आपके दोस्तों के पास भी जा सकें। आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना जिस जिससे कि Important क्वेश्चन उन्हें भी मिल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी अपनी न्यू वीडियो अपलोड करूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले चली जाएगी, ठीक है। वरना आपको नहीं पता चलेगा कि Important क्वेश्चन पर वीडियो आ चुकी है, ठीक है। तो, तो मिलते हैं फिर हम इसके नेक्स्ट पार्ट में जिसमें आपको सारे के सारे Important क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर आपको मैथ के भी Important क्वेश्चन पर एक वीडियो चाहिए हो तो आप इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर देना, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा।
जब तक क्या है, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी, आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल थी या नहीं थी, ठीक है।